नमस्कार, ग्लिट्ज़ डॉट में आपका स्वागत है। राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव को दिल्ली के एम्स अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। लालू की एम्स से इस छुट्टी पर राजनीतिक भूचाल सा आ गया है। लालू समेत कई विपक्षी पार्टियों ने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार के कहने पर जानबूझकर उन्हें डिस्चार्ज किया गया है। अभी उनका इलाज पूरी तरह से नहीं हुआ है। इस बीच मंगलवार सुबह लालू प्रसाद यादव रांची पहुंचे। वे चारा घोटाला केस में रांची की जेल में सजा काट रहे हैं, जहां से तबीयत खराब होने पर पहले उन्हें रिम्स, फिर दिल्ली के एम्स ले जाया गया। लालू यादव को दोबारा रिम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। रिम्स के डॉक्टरों ने कहा कि लालू की तबीयत नॉर्मल है। इस बीच लालू प्रसाद ने भी मोदी सरकार पर हमला बोला है। लालू का कहना है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पाठ पढ़ाने के लिए राजनेताओं से मुलाकात कर रहे थे, लेकिन केंद्र सरकार ने जानबूझकर उन्हें एम्स से डिस्चार्ज करवाया। गौरतलब है कि सोमवार को शाम चार बजे लालू यादव दिल्ली से रांची के लिए रवाना हुए। लालू को दोबारा फिर रांची के रिम्स अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा। लालू ने आरोप लगाया कि अभी उनकी तबीयत ठीक नहीं हुई है, लेकिन एम्स की ओर से बयान दिया गया है कि लालू अब फिट हैं। लालू की ओर से आरोप लगाया गया है कि अभी उनका सिर्फ 25 फीसदी ट्रीटमेंट हुआ है। जब मैं रांची के लिए रवाना हुआ तो ट्रेन में भी कोई डॉक्टर मुहैया नहीं कराया गया। राहुल गांधी से मुलाकात के बारे में लालू ने कहा कि मैंने उन्हें अपने स्वास्थ्य के बारे में बताया। लालू ने कहा, उन्होंने राहुल गांधी को सलाह दी है कि वो और भी पार्टी के नेताओं से लगातार मुलाकात करते रहें। आपको बता दें कि लालू को बिरसा मुंडा जेल में रहने के दौरान स्वास्थ्य संबंधी शिकायत पर 17 मार्च को रिम्स में भर्ती कराया गया था। इसके बाद उन्हें दिल्ली के एम्स अस्पताल में शिफ्ट किया गया था। लालू चारा घोटाले से जुड़े मामले में 23 दिसंबर 2017 से जेल की सजा काट रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री 2013 से चारा घोटाले के चार मामलों में दोषी करार दिए गए हैं। हालिया दुमका कोषागार मामले में विशेष सीबीआई अदालत ने उन्हें 14 साल की जेल की सजा सुनाई है।
For more information, log on to www.glibs.in.